Don't waste unnecessary space.
I could never understand why कुछ बच्चे जो है पहला शीट जो होता है पूरा का पूरा खाली छोड़ देते हैं और सेकंड शीट से अपना, अ, पेपर शुरू करते हैं। आपको ऐसा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। You can start right from where the sheet is beginning, no problem in that, nobody will deduct your marks.
All about the margins.
तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं मार्जिन से। आप यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पे दो इंच से ज़्यादा का मार्जिन लेफ्ट साइड और दो इंच से ज़्यादा का मार्जिन राइट साइड पे है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। Just to make your answers look longer, you don't have to draw this wide margin. The right margin width would be this बच्चा, वन इंच आप लेफ्ट से और वन इंच आप राइट से, या थोड़ा सा वन इंच से ज़्यादा आप राइट से कर सकते हैं। Even in mathematics exam try to keep the margins for one inch और one and half inch on either sides, क्योंकि आपको रफ वर्क के लिए लास्ट पेज मिल जाता है शीट का।
Spacing is definitely an art.
Yes, you heard me right, spacing is an art. आप यहाँ देख रहे हो कि मैंने आंसर नंबर एट, नाइन, टेन और इलेवन अच्छे से लिखे हैं, लेकिन मैंने कितना क्लस्टर कर दिया है। कोई अगर एक झटके में मेरी शीट देखे तो उसे लगेगा ही नहीं कि ये आंसर्स डिफरेंट हैं। तो आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, आपको दो आंसर्स के बीच में दो लाइन का गैप ज़रूर छोड़ना है। मैं बताती हूँ कि आंसर्स के बीच में स्पेसिंग कैसे रखनी है और आंसर्स के बिटवीन स्पेसेस कैसे रखनी है। ये है एक ऐसा आंसर जो हमेशा आपको टॉपर की शीट में मिलेगा। इसमें आपसे टाइप ऑफ फार्मिंग पूछा हुआ है, तो आपने झट से एक रफ तरीके से एक चार्ट बना दिया जहाँ पे प्रिमिटिव, इंटेंसिव और कमर्शियल फार्मिंग को मेंशन कर दिया। फिर प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग लिख दिया, उसके पॉइंट्स लिख दिए, फिर इंटेंसिव लिख दिया, उसके पॉइंट्स लिख दिए, और फिर कमर्शियल लिख दिया और उसके पॉइंट्स लिख दिए। इसमें पाँच नंबर आपको शीट देखते ही मिल जाएंगे। अभी यहाँ पे एक चीज़ फिर भी अधूरी है, यहाँ पे हाईलाइटिंग की आंसर में कमी है।
Ace the highlighting.
ये हो गया आपका आंसर बहुत अच्छे से हाईलाइट। प्रिमिटिव का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है कि उसमें सारी पुरानी चीज़ें यूज़ की जाती हैं और उसके बहुत डिफरेंट नेम्स होते हैं, तो मैंने उन दोनों पॉइंट्स को हाईलाइट कर दिया। इंटेंसिव का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है कि उसमें छोटे से लैंड से बहुत ज़्यादा आउटपुट निकालने की कोशिश की जाती है, तो मैंने उसे भी हाईलाइट कर दिया। कमर्शियल का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है कि वो प्रॉफिट के लिए की जाती है, तो मैंने उस पॉइंट को हाईलाइट कर दिया। सो, आपको सिर्फ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हाईलाइट करने हैं बच्चा, पूरा आंसर हाईलाइट कर दोगे तो फिर हाईलाइटिंग का आर्ट आर्ट नहीं रहेगा। आप सेम चीज़ अपने डिफरेंसेस में भी कॉपी कर सकते हो। यहाँ मैंने नॉन कॉपरेशन और सीडीएम के बीच का डिफरेंस लिखा है। सबसे पहली बात तो ये है कि एनसीएम और सीडीएम मेंशन नहीं करना है, ऊपर पूरा पूरा मेंशन करना है। और उसके बाद मैंने दोनों की हेडिंग्स को हाईलाइट किया है अलग तरीके से। फिर मैंने उनके सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि Chauri Chaura, Gandhi Irwin pact, salt march, surrendering of titles, actually इसको भी करना चाहिए था, और फिर मुस्लिम पार्टिसिपेशन को मैंने हाईलाइट किया है अलग से। So this is how you can present an answer in the form of a table. Table आप सिर्फ एक सिंपल लाइन खींच के भी बना सकते हो। मैंने यहाँ पे ऊपर भी लाइन खींची और नीचे भी लाइन खींची।
Maps and graphs.
Extra tip, जब आप मैप वर्क कर रहे हो और मैप वर्क में कोई प्लेस मार्क करें, आप वहाँ पे अपने आंसर को ज़रूर मार्क कर दीजिए बच्चा, बिकॉज कभी कभार एक ही मैप में आपको कई सारे आंसर मार्क करने होते हैं एंड हम आंसर नंबर लिखना भूल जाते हैं।
The smart work.
अगर आपके पेपर में एक टाइम बहुत कम बचा हो और आपके आंसर्स बच रहे हो तो आप वहाँ पे स्मार्ट वर्क लगा के पूरे नंबर ले सकते हो। जैसे कि ये question, ethnic composition in Sri Lanka, वैसे तो आप इस पे एक पैराग्राफ लिख सकते थे, लेकिन अगर टाइम बिल्कुल नहीं है तो आप एक ऐसा सुंदर सा चार्ट बना के आ सकते हो जहाँ पे आपने सब कुछ मेंशन किया हुआ है, majority, minority, Christians, Sinhala, Tamil, all of that, and आपको इसको बनाने में सिर्फ लगा है 1 minute. And I will tell you what, इसमें आपको पूरे के पूरे 3 नंबर मिलेंगे।
Make the mistakes right.
अगर मान लीजिए आपका पूरा आंसर ही गलत हो गया तो आपको ऐसे यहाँ पे मैश वर्क बना के आने की ज़रूरत नहीं है, आप सिंपल पूरी शीट पे एक लाइन खींच देंगे, that would be enough.
Not is really important.
वैसे तो उम्मीद है कि एग्ज़ाम शीट, अ, जो भी मिलेगी आपको बोर्ड एग्जाम्स में उसमें ये पंचर्ड होल ऑलरेडी होगा, लेकिन अगर बाई चांस ये पंचर्ड होल नहीं है तो आपको ये होल कुछ 1 इंच दूर बनाना है आपके एंड से, अदरवाइज, अ, ये फट भी सकती है sheet. Now let's talking about, let's talk about the map and the bar graph. Map और बार ग्राफ को आपको स्टार्टिंग में या एंड में बिल्कुल भी नहीं लगाना है, आपको उसको अच्छे से सिक्योर करने के लिए अपनी आंसर शीट के बीच में टाई करना है। So there goes your tip for maps and tie work.
I hope ये टिप्स आपके लिए यूजफुल थी। आई एम श्योर इन टिप्स के साथ आप अपने एग्जाम को बहुत ही अच्छे तरीके से प्रेजेंट कर सकते हैं। अगर आप और कुछ टिप्स जानते हैं तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा एंड इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। Happy exams to you. Don't forget to subscribe to the channel for more such videos. Bye bye.